हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं DRx Devesh Pal और आज की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं प्लांट फिजियोलॉजी, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं, मतलब पढ़ रहे हैं, इससे पहले भी जो है हम लोग पढ़ चुके हैं, उसका नाम है चैप्टर 11। चैप्टर 11 कौन सा है हमारा, यानी चैप्टर 11 पौधों में परिवहन। तो जो पुराने लोग हैं ना उन्हें नहीं पता होगा, मतलब जो पुराने लोग हैं उन्हें पता होगा, नए लोगों को नहीं पता होगा कि ये इंट्रोडक्शन हम लोग पढ़ चुके हैं। तो पिछली क्लास आप जाके देख सकते हो। चलो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं परिवहन के माध्यम, यानी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। तो परिवहन के माध्यम की हम लोग बात करते हैं तो टू टाइप से परिवहन होता है। एक होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट के द्वारा और एक होता है सक्रिय ट्रांसपोर्ट के द्वारा, यानी निष्क्रिय परिवहन और एक होता है सक्रिय परिवहन। ठीक है, अब निष्क्रिय परिवहन की बात करें तो इसमें एनर्जी नहीं लगती है और इसको हम लोग कहते हैं डाउन हिल ट्रांसपोर्ट। ठीक है, सक्रिय परिवहन की बात करें तो इसमें एनर्जी लगती है और इसको हम लोग कहते हैं अपहिल ट्रांसपोर्ट। चलो इसको समझते हैं। देखो आ, कई बार आप मंदिर गए हो, कभी कभार तो गए होंगे, कुछ लोग बोल रहे होंगे नहीं नहीं सर मंदिर से कोई नाता नहीं है हमारा। तो ये मंदिर है और यहाँ पे जो है ना बहुत सारी सीढ़ियाँ होती है, आपको तो पता ही है मंदिर जब होता है तो पहाड़ी पे होता है। तो जब आप चढ़ोगे तो क्या होगा, एनर्जी लगेगी। तो ये होता है एक्टिव, होश में ही रहते हो ना, सक्रिय रहते हो ना आप। तो जब एक्टिव रहोगे तो एनर्जी लगेगी। अप यानी ऊपर चढ़ रहे हो तो याद रखना ऊपर चढ़ते वक्त एनर्जी लगती है, यानी कि इसको हम लोग कहेंगे एक्टिव ट्रांसपोर्ट। पैसिव ट्रांसपोर्ट यानी मंदिर से नीचे उतर रहे हो, क्या कहेंगे, डाउन हिल ट्रांसपोर्ट। क्या कहेंगे, डाउन हिल ट्रांसपोर्ट। क्लियर है, यानी नीचे उतरोगे तो आपको एनर्जी नहीं लगेगी। हो सकता है आपका कोई कमीना दोस्त हो तो आपको धक्का दे दे तो बिना एनर्जी के ही आप यहाँ पे पहुँच जाओ। क्लियर है। तो ये याद रखना है कि जब भी सक्रिय परिवहन की बात की जाएंगी तो आपको यह याद रखना है यहाँ पे एनर्जी लगेंगी, लेकिन यहाँ पे पैसिव की बात करते हैं तो यहाँ एनर्जी नहीं लगती है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, पैसिव ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं तो पैसिव ट्रांसपोर्ट में भी जो है टू टाइप से परिवहन होता है। एक होता है डिफ्यूज़न के द्वारा और एक होता है ऑस्मोसिस के द्वारा, यानी एक होता है विसरण के द्वारा और एक होता है परासरण के द्वारा। ठीक है, अब विसरण की बात करते हैं तो सिंपल डिफ्यूज़न एक होता है और एक होता है फैसिलिटेड डिफ्यूज़न, यानी सामान्य विसरण और सुसाध्य विसरण। क्लियर है यहाँ तक के? चलो तो वन बाय वन हम लोग देखते हैं। तो पहले हम लोग बात करते हैं सिंपल, यानी कि सिंपल डिफ्यूज़न यानी कि सरल विसरण, क्लियर है, या सामान्य विसरण जिसको हम लोग कहते हैं। तो कुछ थ्योरी है, ये हम लोग पढ़ लेते हैं। तो ठोस की बात करते हैं तो कुछ अंश ही संभव होता है, मतलब ठोस में ये विसरण आपको नहीं देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत ही देखने को मिलेगा। सुस्पष्ट लक्षण आपको कहाँ दिखाई देंगे, द्रव्य में और गैस में, ठीक है। धीमी प्रक्रिया होती है, जीवतंत्र पे निर्भर नहीं करती है और पादप शरीर में गैसीय गति का ये अकेला माध्यम है, यानी स्टोमेटा में सी ओ टू भेजेंगे और ओ टू बाहर आती है, तो ये जो है इसी के द्वारा होता है सिंपल डिफ्यूज़न। अब इसको हम लोग वन बाय वन हम लोग समझ लेते हैं कि क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। देखो कोई मान लो कि क्या बताऊँ मैं आपको, देखो कोई पत्थर मान लो, ठीक है, पत्थर की बात करें तो ये ठोस है, तो यहाँ पे डिफ्यूज़न शायद ना हो, क्लियर है, लेकिन कुछ द्रव्य हो, ठीक है, या गैस हो, तो परफ्यूम सबसे बेस्ट एग्जाम्पल। तो परफ्यूम तो जो है यूज़ करते होंगे बहुत सारे लोग, बहुत सेंटेड मतलब सेंट के लिए जब भी शादी वगैरह में जाते हैं तो सबसे पहले इसी का विचार माइंड में आता है। तो देखो जैसे हम लोग बात करते हैं, अच्छा धीमी प्रक्रिया है, ये क्या बोला, जैसे ही परफ्यूम डालते हैं बॉडी पे, ठीक है, तो ये मैं आपकी सुंदर सी तस्वीर बना देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये आप हो, तो धीमी प्रक्रिया यानी जैसे ही यहाँ पे परफ्यूम डाला तो क्या वैसे ही जो है खुशबू आने लगेंगी? नहीं, यहाँ पे क्या होगा, धीरे धीरे जो है खुशबू आती है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं जीवित तंत्र यहाँ पे निर्भर नहीं करता है, यानी मैं बात करूँ अब इस परफ्यूम को, इस पप्पू को हटा दिया जाए, ठीक है, ये पप्पू नहीं है रूम यहाँ पे। अब मैं रूम फ्रेशनर की बात करूँ, अगर आ, मैं यहाँ पे इस परफ्यूम को रूम में डालूँ, ठीक है, तो क्या होगा, रूम में कोई जीवित प्राणी है? नहीं है, तो यहाँ पे जीवित तंत्र निर्भर नहीं करता है। क्लियर है, इतनी चीज़ समझ में आ गई। चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो पादप शरीर की बात करते हैं, यानी प्लांट बॉडी की बात करें तो यहाँ पे गैसीय गति का यानी एक गैस का आदान प्रदान करना है या परिवहन करना है तो ये अकेला माध्यम होता है। क्लियर है, सिंपल डिफ्यूज़न। चलो तो इसमें देख लेते हैं कि होता क्या है। तो ये याद रखना, यहाँ पे हायर कॉन्सेंट्रेशन टू ये लोअर कॉन्सेंट्रेशन होता है, यानी कि हम लोग बात करते हैं ये अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर होता है, यानी high concentration to low concentration. एक मेम्ब्रेन होती है, सॉरी सॉरी एक मेम्ब्रेन इसकी आवश्यकता नहीं होती, तो ये मेम्ब्रेन की आवश्यकता नहीं होती है। देखो जीवित तंत्र मान लो रूम में हो रहा है, जीवित तंत्र नहीं है तो कोई मेम्ब्रेन भी नहीं होगी, तो जिधर हाई कॉन्सेंट्रेशन होगा, चलो फिर से वही एग्जाम्पल समझते हैं हम लोग। अब मुझे ये बताओ, ये परफ्यूम की बॉटल है और ये रूम है, कहाँ परफ्यूम ज़्यादा है, बॉटल के अंदर कि रूम के अंदर? बॉटल के अंदर बहुत ज़्यादा है, तो हाई कॉन्सेंट्रेशन टू कहाँ जाएगा ये, लो कॉन्सेंट्रेशन। क्लियर है, तो इसको हम लोग कहते हैं सिंपल डिफ्यूज़न। इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे ये स्टोमेटा की हम लोगों ने बात की थी कि स्टोमेटा में कैसे जो है परिवहन होता है। तो इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं डिफ्यूज़न को? तो यहाँ पे साइज़ ऑफ मॉलिक्यूल, यानी जो अणु है उसका साइज़ क्या है, छोटा है बड़ा है। देखो आप नमक को घोलोगे तो नमक जल्दी घुल जाएगा, लेकिन अगर शुगर की बात करूँ, शक्कर की बात करूँ तो टाइम लगेगा। क्यों? साइज बड़े हैं। तो size of molecule, solubility in lipids, ठीक है, जो लिपिड है वो उसकी सॉल्युबिलिटी कितनी है उस पर भी डिपेंड करेगा। कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट किसे कहते हैं? एक तरफ हाई है एक तरफ लो है, तो क्या कहेंगे? कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट है, ठीक है, जिसको हम सांद्रणता प्रवणता कहते हैं। झिल्ली की पारगम्यता, क्लियर है, ये जो झिल्ली है अगर होंगी तो ठीक है, यहाँ तो आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर होंगी तो ये डिपेंड करेगा कि ये अणु झिल्ली से जो है आर पार कैसे जा रहे हैं। तो झिल्ली की पारगम्यता यानी कि, अच्छा पारगम्यता क्या होती है? देखो एक मतलब मान लो ये कोई मेम्ब्रेन है या कुछ भी है, इधर से इधर मटेरियल जाना, ये जाने की जो क्षमता है इसी को पारगम्यता कहते हैं, क्लियर है। और ताप और दाब, ताप ज़्यादा होगा या दाब कम होगा ज़्यादा होगा तो ये भी निर्भर करेंगे, क्लियर है यहाँ तक के। चलो इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट, सो वन मिनट। यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा, पैसिव ट्रांसपोर्ट यानी सिंपल डिफ्यूज़न, क्लियर है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं एक क्या होता है, देखो एक हम लोगों ने क्या देखा, सिंपल डिफ्यूज़न, क्लियर है, क्या देखा, सिंपल डिफ्यूज़न। इसी में एक होता है सुसाध्य विसरण यानी फैसिलिटेड डिफ्यूज़न। देखो नाम से ही समझ में आता है, फैसिलिटेड यानी किसी फैसिलिटी की मदद से, क्लियर है। एटीपी नॉट रिक्वायर्ड यानी एनर्जी नहीं लगती है, क्लियर है। अति विशिष्ट होता है, क्यों? क्योंकि यह कोशिकाओं को पदार्थों के उद्ग्रहण के लिए चयन की छूट देता है, यानी पदार्थ ये कोशिका जो है पदार्थों के उद्ग्रहण यानी अपटेक यानी लेने के लिए उनके पास छूट होती है कि उसको लेना है या नहीं लेना होता है। निरोधकों के प्रति संवेदनशील होता है जो प्रोटीन की पार्श्व श्रृंखला से प्रतिक्रिया करता है। देखो निरोधकों के प्रति मतलब निरोधक का मतलब रोकने वाले के प्रति संवेदनशील होता है और जो प्रोटीन की श्रृंखला होंगी उसके प्रति प्रतिक्रिया देंगे। प्रतिक्रिया देना किसे कहते हैं? जैसे देखो अभी ठंड के दिन चालू चालू है, ये आप हो, ठीक है, अभी ठंड के दिन चालू है, अब कोई ज़बरदस्ती जो है आपकी कॉलर को उठा के आपकी शर्ट में जो है बर्फ़ का टुकड़ा डाल दे, क्या करोगे? तुरंत बर्फ़ का टुकड़ा निकाल के फेंकोगे। क्यों? ठंड है ना, तुरंत जो है दोस्तों को मारने दौड़ोगे। तो ये क्या करेंगे, प्रतिक्रिया देंगे। सो सॉरी, देखो बायो की टर्मोलॉजी ऐसी होती है ना, टंग अटक ही जाती है कहीं ना कहीं। चलो तो प्रतिक्रिया आपको समझ में आ गया होगा। चलो तो अब इसको देख लेते हैं हम लोग, इसमें क्या होता है, सेम वही हाई कॉन्सेंट्रेशन इधर रहेंगी, एक तरफ हाई कॉन्सेंट्रेशन और एक तरफ लो कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। यहाँ पे मेम्ब्रेन की ज़रूरत होगी, क्लियर है। और यहाँ पे जब मेम्ब्रेन की ज़रूरत होगी तो आपको ये याद रखना है, यहाँ पे ट्रांसपोर्ट प्रोटीन होता है। बोला ना फैसिलिटी, फैसिलिटेड डिफ्यूजन यानी किसी फैसिलिटी की मदद से। तो यहाँ पे क्या है, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, याद रखना है। नाम क्या है, पोरिन और परमिएज। और ये दोनों की बात करें तो प्लास्टिड, माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया में बड़े आकार के छिद्रों का निर्माण करते हैं। ये इतनी लाइन बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो अब हम लोग बात करते हैं high concentration to low concentration की तरफ ये जो परिवहित अणु यानी ट्रांसपोर्टेड मॉलिक्यूल ये परिवहन कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे जो मेम्ब्रेन रहेंगे ना, ये याद रखना है, मेम्ब्रेन में होता है वाटर चैनल और आठ प्रकार के विभिन्न प्रकार के यानी अलग-अलग एक्वापोरिन होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है neet में, क्लियर है, ये याद रखना। इसके बाद बात करते हैं, देखो यहाँ से कोई भी मॉलिक्यूल जब जाएगा, ठीक है, ये मॉलिक्यूल जाएगा तो ये डिपेंड किस पे करेगा कि ये कितनी गति से जाएगा। तो ये डिपेंड करेगा कि यहाँ पे जो मॉलिक्यूल है वो लिपोफिलिक है। देखो ये इतना बड़ा पेन हो गया, सो वन मिनट, चलो पेन को छोटा कर लिया मैंने। देखो लिपोफिलिक है या हाइड्रोफिलिक है। अब ये क्या होता है लिपोफिलिक और हाइड्रोफिलिक, तो मैंने आपको जब सेल बायोलॉजी पढ़ाया था ना तब बताया था। लिपो का मतलब क्या है, लिपिड। फिलिक का मतलब क्या है, देखो जी, देखो शाहरुख खान को आपने देखा है, शाहरुख खान हमेशा जो है बाहें फैलाते रहते हैं, क्यों? क्योंकि वो आ, देखो शाहरुख खान जो है कहाँ पे बाहें फैलाते हैं, ये शाहरुख खान है, इतने गंदे नहीं है, अच्छे हैं, पर मान लो कि ये शाहरुख खान है। शाहरुख खान को हमेशा बाहें फैलाते हैं आपने कहाँ देखा होगा, आ, समुद्र के किनारे, पहाड़ों पे। क्यों? उनकी गर्लफ्रेंड आती है इधर से। तो जिसको प्यार करते हैं उसको क्या करते हैं हम लोग, फील करते हैं, मैंने बताया था। तो ये याद रखना, रखना, जिसको फील करते हैं, जिसको प्यार करते हैं, उसको अपने तरफ आने देते हैं। तो ये लिपिड को अपने तरफ आने देगा। एक होता है हाइड्रोफिलिक, हाइड्रो यानी कि पानी, ये किसको प्यार करेगा, पानी को, तो ये पानी को अपने तरफ आने देगा। एक टर्मिनोलॉजी आप और सुनोगे, जैसे ये लिपो है तो यहाँ पे एक होगा लिपोफोबिक, ठीक है। फोबिक का मतलब क्या होता है, घृणा करना, क्लियर है। तो जिससे प्यार नहीं करते हैं तो उससे क्या करेंगे, घृणा, तो उसको तरफ आन, उसको अपने तरफ आने देंगे क्या, नहीं। अगर ऐसा लिखा रहेगा तो याद रखना ये लिपिड को अपने तरफ नहीं आने देगा। तो ये याद रखना, यहाँ पे ये लिपिड को भी अपने तरफ आने देगा और यहाँ पे वाटर को भी अपने तरफ आने देगा। लेकिन अगर लिपोफिलिक है मेम्ब्रेन तो तेज़ी से विस्तृत हो जाएगा, यानी पदार्थ आसानी से चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर हाइड्रोफिलिक है मेम्ब्रेन तो फिर कठिनाई है। क्यों कठिनाई है? क्योंकि हमारी मेम्ब्रेन कैसी होती है, ये बनी होती है protein plus lipid plus lipid plus protein. अगर लिपिड की बनी है तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं, इनको लगेगा ये हमारी मेंबर है, हमारी सदस्य है तो आने देंगे। लेकिन अगर वाटर हाइड्रोफिलिक है तो फिर दिक्कत है। क्लियर है? तो ये हमको यहाँ से चीज़ें ये याद, अच्छा अब एग्ज़ाम के लिए क्या याद रखना है, इतनी चीज़ें बेसिक समझना है एग्ज़ाम के लिए। ये इतनी चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट कि परिवहन प्रोटीन कौन से होते हैं, पोरिन और परमिएज, जो प्लास्टिड, माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया में बड़े आकार के छिद्रों का निर्माण करते हैं। और जो वाटर चैनल होते हैं आठ प्रकार के विभिन्न अलग-अलग जो है एक्वापोरिन होते हैं। क्लियर है? इसके बाद हम लोग बात करते हैं, देखो एक होता है यूनिपोर्ट। अब यूनिपोर्ट का मतलब क्या है, ए से लेके एक डायरेक्शन की तरफ, एक डायरेक्शन, डायरेक्शन की तरफ अगर पदार्थ परिवहित हो रहे हैं, परिवहन हो रहा है तो इसे यूनिपोर्ट कहेंगे। एंटी का मतलब क्या होता है, उल्टा। याद रखना जब भी एंटी शब्द आए ना तो इसका मतलब उल्टा ही होता है। अभी आप स्टूडेंट लाइफ में रह रहे होंगे ना तो वहाँ की जो आंटी होंगी वो हमेशा उल्टा ही बोलती होंगी आपको, उल्टे ही काम करती होंगी। तो याद रखना आंटी जब भी शब्द आए तो समझ जाना उल्टा। तो एंटीपोर्ट यानी एक मॉलिक्यूल ऐसा जाएगा और एक मॉलिक्यूल ऐसा जाएगा, ए से बी की तरफ, बी से ए की तरफ। सिम्पोर्ट यानी कि समान, ए से इधर और ए से इधर। क्लियर है? तो ये हम लोग पढ़ चुके हैं फैसिलिटेड डिफ्यूज़न। क्लियर है? इसके बाद सक्रिय परिवहन, जहाँ पे अप हिल, अप का मतलब क्या होता है, ऊपर चढ़ना। मैंने बताया था मंदिर में जब हम लोग ऊपर चढ़ेंगे तो एनर्जी लगेंगी। तो ये होगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो हम लोग देखने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए इतना ही। तो जल्दी से आप लोग जो है वीडियो को लाइक कर दो और मुझे कमेंट्स करके बताओ कि क्लास आपको समझ में आ रही है, नहीं आ रही है, यूज़फुल है नहीं है। और अगर यूज़फुल है तो जल्दी से जो है कमेंट्स बॉक्स में यस टाइप कर देना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है, क्योंकि जब हम दूसरों की हेल्प करते हैं तो ये नेचर हमारी हेल्प करता है। और चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो, ताकि ऐसे वैल्यूबल, अ, क्लास जब भी डले तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे आप, पहले आपको मिल जाए, वरना आपकी क्लास मिस हो जाएंगी और मैं नहीं चाहता कि आपकी क्लास मिस हो। तो बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में इसी तरह हंसते हुए, मुस्कुराते हुए और कुछ नया नया सीखते हुए। तो जब तक के लिए thank you, bye bye and go for success.